दोस्तों सब्सक्राइब कीजिये टेक्नाऊ रीविएवो और बिक चीड़ को और बिल आइकन पे जरूर !!! तर सब्सक्राइब के लिए हमारे लीटस्ट वीडियो उप्से पहले पाने के लिए नमश्कार दोस्तों, आपको स्पागत है टेक्ना और रिव्यू में और आज के इस वीडियो में मैं आपको बता हम की कुछ बेसिक फीचर्स, टिप्स और ट्रिक्स और वीवो Z1 Pro, जिन्हें जानने के बाद इस फोन को आप और भी बैतरीन तरीके पर यूज कर बाओगे, तो इस फोन की टिप्स और ट्रिक स्टार्ट करता है इसकी कंट्रोल सेंटर से, अगर नीचे से आप स्वाइप करते हो, तो यहां पर आपको देख जाएगा इसकी कंट्रोल सेंटर, इसमें आपको काफी सारी टॉगल्स देख जाएगा, firstly यहां पर है कुछ रिसेंट आप्लिक और यह बेसिकली है नाइट मोड, तो रात के बाद अगर फोन की डिस्प्ले को बहुत ज्यादा यूज़ करते हो, तो यह फीचर आपके लिए बहुत ही काम आएगा, स्पेशलिए अगर आप बुक्स या फिर कोई आर्टिकल परते हो फोन में, तो आई प्रोटेक्शन को फोन करने पे एक वर्म एफेक्ट आजाता है फोन की डिस्प्ले में, जिससे आपके आखों पे लेस्ट्रें होगा फोन की डिस्प्ले की वज़े से, इसके अंदर आपको मिलेगा कुछ और अप्शन और नीचे आपको मिलेगा स्क्रीन कलर की ऑप्शन, तो इन आई स्क्रीन शाट, फर्स ही रेक्टैंगुलर ऑप्शन में, इसके आपको स्क्रीन शाट लेना चाहते हो उसके एक पूर्शन की आपको स्क्रीन शाट लेना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग, और नीचे आपको उसके बाद ऑप्शन मिलेगा सेफ की, तो इस तरह से आप फॉर लिए पर उस स्क्रेंशाट रए यारे पर कुछ देजाइंस आपको मिलेगा तुरी दिए प्रॉट्पर कुछ अपको चुछ बाओगा है या फिर दूडल तुरी थोड़ी सी कस्टमाइशेशन है फिर बिए फिर स्क्रीन शुट्ड नेक्स्ट आपको मिलेगा जिसे अ वीबो जबन पो को सेपरेटली मिलता एक मोटोरबाइक मोट इस दारान आपके पून मे कोई काल आता है तो एक मोटोर बाइक मोट रिचेक हो जाएगा और यहाभ कुछ कुस्टमाइजेशन एक अप्सेंस भी आपको मिलेगा नेक्स्ट यहां पर तोगल है Super Saver एक्जामपल आपकी फोन में बहुत ही कम बैटरी है तो और भी Super Saving के लिए आपकी अप्शन के अप्शन के अबल कर सकते हो इस अबल करने के बाद दिस्पै यहां पर फुल ब्लैक होगा और कुछ इसने की अप्लिकेशन ही आपको मिलेगा फोन की होम स्क्रीन में यसे की Clock, Contacts, Phone, Messages तो इसे बहुत ही Ultra Power Saving होगा आपके फोन में अब इस फोन में आपको फीचर मिलता है One Hand UI और Z1 Pro में One Hand UI के अबल करने के लिए आपको टैप करना होगा Small Screen आइकन पे इसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा One Hand UI One Hand UI की Size को आप Increase और Decrease भी कर सकते हो और लास्ते फोन की Control Center में आपको और एक Amazing Option में जो है Dark Mode इस फोन में आपको मिलता है Night Theme यानी की Dark Mode और इसे यूस करके आप बहुत ज्यादा Power Saving भी कर पाऊगा इस फोन में बेसिकली इस मोट को अनेबल करने के बाद एक Dark Theme अनेबल हो जाता है आपके फोन में तो अगर आपको Dark Theme पसंदे हो तो इसे एक्स्टर पार सेविंग आप करना चाहते हो तो यहांसे उसे इसे आप डाइटल कर सकते हो अब इस पून की Home Screen को अगर आप Tap and Hold करते हो तो नीचे आपको मिलेगा Widgets and Dynamic Sliding Effects याने की Transitions की Feature तो Firstly इन Widgets यहांपर नीचे आपको काफी सारी मिल जाएका जैसे की Clock, Eye Music, Weather अगर बात की जाए Dynamic Sliding Effects की यहांपर कुछ Transitions आपको मिलेगा आपको मिलेगा एक सर्च बार यहांपर नीचे आपको मिलेगा कुछ भी लेटर टाइप करते हो तो वो लेटर रिलेटर अगर आपके फोन में कोई अप्स है या फिर डॉक्यूमेंट्स, कुछ भी है सब कुछ यहांपर सर्च हो के आजाएगा तो यह बैसके लिए एक सर्च बार है जिसे आप कुछ भी ढूण पाऊगे अपने फोन में बहुत एज़ी यहांपर नीचे आपको मिलेगा कुछ अप्सुजेशन भी और पॉपुलर सर्च तो यहांसे आप डारेकली वेब सर्च भी कर सकते हो और इसकी साइड में यहांपर आपको इसकी साइड में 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 आपको इसकी अपको विए दो आइकन देख जाएगा फ्रस्क्रीन मोड मेरेा तो एक्टरप ही राएकलिशन सब्सक्रीन मोर पर एक बर खार PAUL कना वे बाद रहो अप्र एक करने अप्र में नीचे प्लोल बहुत सारी इस बाक्राउंट से क्लियर हो जाएगा अब नेक्स इस फोन में आपको मिलता है Kids Mode तो बेसिकलिए अगर आपको फोन को किसी बच्चे के हाथ में देना है तो तब इस मोड को बनेविल कर सकते हो Vivo Z1 Pro में इस मोड में बेसिकलिए कुछ अप्रिकेशन आपको इंस्टाल मिल जाएगा कुछ अदिशनल अप्रिकेशन आप होम स्क्रीन में आड़ कर सकते हो लेकिन इन Kids Mode पे टाप करने के बाद ही इस मोड से आप एक्जिट नहीं कर पाऊगे आपको मिल जाएगा direct video calling की option यानि की dialer से आप directly video call कर पाऊगे अब next चलते है settings पे और यहाँ पर आपको काफी सारी options मिलेगा Starting up यहाँ पर firstly आप देख सकते है OTG की option यह phone supported with reverse charging तो यहाँ पर OTG Cable को connect करके आप किसी दूसरे phone को charge भी कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर है 5000 mAh of battery तो definitely इस फोन को यूसकर किसी भी और फोन को चार्ज कराऊगे using OTG Cable next is status bar and notification in status bar and notification यहाँ पर firstly आपको मिलता है manage notification की option तो एक मेलता है यह अर्माली ऑ़िए एक फोना अप्रिकेशिकेशिंट के एक नोटिकेशिंट के यह अपर जाया कर सथे हैं और मिल जाया है next is top preview style यहाँ एक नोटिकेशिकेशिशं बैनर की जो प्रिवीव भी यहाँ अपको कुस्टमाईज कर सकते हो नेच्स यह आपके पोन में कोई नोटिफिकेशन आता है तो अगर आप चाहते हो कि नोटिफिकेशन आने पर फोन की स्क्रीन लाइट अपो यहां साफ नेपल करना होगा वेक अप्र स्क्रीन रिमाइडर नेचे आपको कुछ और अप्षिंपे लेगा अडिशनल जैसे की ने तो उसक्रीक पर अपन्तना है तो बहुताओ बीप्शेचन को यहां से आपको कि आपको बैट्री परसेंटेज लेगा यहां से बाट्साइट कर सकते हो कि किस देव किस रही नोटिफिकेशन रिमाइंडर आप अप रही हैं तो और लाजिए लेकंशन ने तो पर चाहां रह अगर आप चाहते हो Navigation Gestures, तो वो भी आपको यहां पर मिल जाएगा, तो चॉइस भी आपको मिलता है, Bottom Right Side Return, और Bottom Left Side Return, तो यहां सबस्ट कर सकते हो, और इसके बाद आपको फोन में मिल जाएगा Navigation Gestures, तो यहां सबस्ट कर सकते हो, तो यहां सबस्ट कर सकते हो, स्मार्ट सीन और स्मार्ट बटन, तो अपको नहीं से स्मार्ट बटन, याई जो AI बटन आपको मिलता है, तो यहां सबस्ट कर सकते हो, तो यहां सबस्ट कर सकते हो, इस पर एक बाद टाप कर एंप गुगल असिस्टेंट, next, नीचे यह दबल प्रेस, शुच अपर आपको मिलेगा जैसे कि image recognizer, Google Assistant, Visual Snapshot, यह से भी किसी भी अप्टिविटी को आप सेट कर सकते हो और जब दी आपको डबल प्रेस करोगे स्मार्ट बटन पे प्रेस्ट पो वो अप्टिविटी एनबल हो जाएगा फोन में Vivo Z1 Pro की gaming experience को आप काफी हदक एनाइस कर पाओगे with GameCube और इसमें जाने पर यहां पर आपको काफी सारी options पर जाएगा जैसे कि game assistant और बैग्ड़ांड को वाइल गेमिंग आप यहां से ब्लॉक कर सकते हो नीचे आपको मिलेगा एक reject की option जहां से आप incoming calls को reject कर सकते हो या फिर अलाओ कर सकते हो few calls काफी सारी important features आपको यहां मिल जाएगा इंसाइड GameCube जहां की gaming experience को बहुत एक इनाइस करेंगा इन Vivo Z1 Pro और इसके साथ-साथ पर्फॉर्मस प्रिफ्ट की एक option है जिसे निवल करने के बाद यहां में फोकस होगा गेम की पर्फॉर्मस पर नहीं जाएगा इसे आपको सारी गेम्स मिल जाएगा जो कि इंस्तॉल एफोन में और अचिशनली प्लस इचन पर टाप कर देगा और अप ताप के अचिशन पर पाद के निवल पर यह झालधी इसे डाएगा उताया बटियूर्च रिजवीस का खेंसाथ दैनसखे एक पड़क सारी इसे बाद टालीज़िजाशन पर शेल अपूर्क एंसाथ अफ्चिशन पर्फॉर्मस पराव कर भी ओर पुर्स इसे मिलें पर यहां से फ्क फंट स्टाईल और से छेंग सकते हो और The next ह hon side फने फंट उरेस्ट जूर्ड पिर है उसे इंक्रीज कर कर सकते हो इसके बाद बाद हो छार टमपरेचर एज़स्मिन ते टॉलाइंट की लिस्प्लेख किया है उससे औ we प्रن दोछे फोने आपको मिलता कुछ लक स्कीं फिचर्स की फिचर्स की फिचर्स लाइब भी विव द मिलेगा। यह पर इस feature की नाम है Lock Screen Poster और इसमे जाने से यहां काफी सारी options है जैसे कि अगर आप अनेबल करते हो तो फोन को अनलोग करने के टाइम हर वेट आपको एक न्यू ओलपेपर दिखेगा with some stories next है Lock Screen Phone Icon इस option के अनेबल करने पे जो Phone Icon है वो आपको Lock Screen पे लिख जाएगा लिकिन अगर आप Phone Icon नहीं चाते हो Lock Screen पे तो यहां से उसाप डिजबल कर सकते हो और next यहां पर है Home Screen Settings फॉर्स है Smart Launcher तो Home Screen सेटर आप लेफ स्वाइप करते हो तो यहां पर आपको मिलता है Smart Launcher जिससे आप Phone में जो Icon Style है यहां पर Icon Shape है उसे चेंज कर आओगे नेच्ट हम स्वाइप स्वाल पेपर आप सेट करते हो फोन में तो जो Home Screen Icon है यहां पर चेंज होता जाएगा और लासले यहां पर फीचर है Dynamic Icon और एक्जांपल किसी भी अप्लिकेशन में आपने कोई नोटिफिकेशन रसीव की है ऐसे एक अनिमेशन आपको नोटिफिकेशन आई भी अप्लिकेशन में दिखेगा इस फोन की fingerprint scanner बहती फास्ट है और इस फोन की fingerprint से फोन की अनलोग करने के साथ-साथ-साथ आप कुछ और भी कर पाऊगे ज़ी कि app locking या फिर hiding applications यह पर अपनीचर स्वाल करने पर आपको मिलता है app encryption and hide app basically in app encryption आप किसी भी application को लोग कर सकते हो with fingerprint या फिर face unlock and quite similarly यहाँ आप आप हाइड application फीचर को भी यूज कर पाऊगे हाइड application में जाने पर सारी applications यहाँ आपको दिख जाएगा जिसमें से कोई भी application आप हाइड कर सकते हो सिर्व इसकी side की button को फो टॉगल अन करना है और इसके बाद वो application हाइड हो जाएगा आपकी home screen से and उपर आपको यहाँ पर option मिलता है view from home screen तो अगर hidden applications को अक्सेस करने के लिए बार आप नहीं आना चाहते हो settings में तो इस option को आप टॉगल उन कर सकते हो इससे अगर home screen में आप दो फिंगर से swipe up करते हो तो यहाँ पर फिंगर्प्रिंट को या फिर प्रेस अनलॉक उसके बाद home screen पर ही आप अक्सेस कर पाऊगे hidden applications नेचे और भी दो options ना है जैसे कि fingerprint icon to capture inside camera आप fingerprint sensor पर टाप करके photos ले सकते हो and next slide down fingerprint icon to display notification center तो अगर फोन की fingerprint sensor पर आप swipe down करते हो तो इसे नीचे आजाएगा phone की notification panel इस phone की mode settings में आपको कुछ feature मिलता जैसे की control center और यहां से control center है उसकी side shifting आप कर पा होगे जैसे की toggles and brightness slider की side changing आप कर पा होगे इस option से और उपर यहाँ पर है shortcut center उसके बाद bring it up on app interface किसी भी application के आप अगर आप access कर आप चाहते हो control center तो इस option को डगल on कर आप नेक्स ओपन फ्रॉम लोग स्रीन तो अगर आप लॉग स्रें से control center को अग्सेस करना चाहते हो इस option करनेबल करने के बाद बाद गद कर आप कर आपको कर आप नेक्स बेले पागे बहुत सारी gestures है, first, जैसे कि है, slide upward to unlock, upward slide करके आप फोन को उनलॉक कर सकते हो, slide downward to take a photo, इस बने के बाद, downward slide करने पे आप फोटोस ले पाओगे, नीचे और भी काफी सारी है, जैसे कि यह ड्रो करने पे यहां पर ब्राउजर लाउच होगा, next, air operation, air operation में, first, black screen glance, बाद, for example, आपकी फोन टेबल करने के बाद, for example, आपकी फोन टेबल करने के बाद, और इसकी ब्लाइक है, तो फोन के उपर ऐसे वेफ करने पे आप पोन की स्टेटस लेख आओगे, next, air unlock, for example, आपकी फोन में कोई लॉक्स्क्रीन पास्कोड नहीं है, आपकी फोन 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 पर लो आट where अप लो प्र सिस नम्र पर इस जाएगा इस हो के और फ्रइशन आपको मिलेगा यसा हुझीija स्मार्न स्मार्व एंसर स्मार्र मीूट और लासे एप्रद कल पारा है रगावी टैन्स फिर धान बैं को पर स्विश्पीन मोड नबल हो जाएगा लास्लिट यह अपर अस्मार्लिक जो वॉल्यूम बटन है उसमें यहां पर अविलेबल कोई नबल को एक्टिविटी को सेट कर आप गाओगे जब गलाफ नबल को अपर किसी और अप्लिकेशन को नबल कि उनबल कर अपर अनबल को टॉर्ट को लिचेशन लांच हो जाएगा एक आप लिल्टर्स आपको मिलेगा उसके साथ stars ता उपर से music आपकर सक्ते और इन fun videos इस वर मेरे अपको मेलता एक वाई आंगल लेंस जिसे आप वाई आप लेंगल विडियोज और पोटो इहरые नियारे कामरे इन विडियोस आप लेंस रहाँ सा थर्जूशन अप 4K में जो मैंने मिस्की है इस विडियो में तो नीचे कर्में सेक्षिन में हमारे साथ जरू शेर कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंदाया तो जरू लाइक कीजिए और हमारे चानल को जरू सुब्स्क्राइब करें आप से फिर मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए दो तक के लिए